नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। केसर नाम तो सुना ही होगा, जिसे हम अक्सर खाने में डालते हैं, जिसके डालने मात्र से खाने का रंग एवं स्वाद ही बदल जाता है। तो चलिए आज हम केसर की चाय बनाएंगे, जो कि गुणों से भरपूर है। जैसे कि हमारे बालों को healthy रखता है, हमारे स्किन पर ग्लो लाता है और वेट लॉस में तो सबसे ज़्यादा ये मदद करता है। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाते हैं केसर की चाय। ये देखिए, हमने दो टुकड़ा दालचीनी का लिया है और ये चार हमने हरी इलायची ली है। ये हम दो कप चाय के हिसाब से ले रहे हैं। अगर आप एक कप बनाओगे तो इसकी आधी क्वांटिटी ही लेना। अब इसको हम कूट लेंगे। इसका हमें पाउडर नहीं बनाना है, इसके खाली टुकड़े ही करने हैं बस। ये जो चाय के मसाले हैं ये बहुत ही healthy है, हमारी healthy चाय होने वाली है। ये देखिए, इस तरह से हम को कूट लेना है। ये हमारे liver, ब्रेन, heart को healthy रखता है ये चाय। तो ये देखिए, ये जो है ये केसर, ये हमारी स्टार है हमारी रेसिपी का। तो देखिए, एक पैन में हम दो ग्लास पानी लेंगे हम, क्योंकि हम दो कप बना रहे हैं। इसको बॉईल करके इसकी क्वांटिटी हमें हाफ तक लानी है, इसके लिए हम दो ग्लास पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब जो मसाला कूटे थे वो हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे केसर। इसके हमने सेवन स्ट्रैंड्स लिए हैं, सात धागे लिए हैं। अगर आप एक कप बनाते हो तो तीन या चार, उससे ज़्यादा नहीं लेना, क्योंकि केसर काफ़ी गर्म करती है। और ये जो चाय है एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। ये हमारे डाइजेशन में भी बहुत हेल्प करती है। इसको पाँच सात मिनट के लिए हम उबालने के लिए रखेंगे। तो देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया, पूरा घर हमारा महक उठा है केसर और इलायची के स्मेल से। तो देखिए, बहुत ही healthy चाय बनने वाली है आज हमारी। इसको ढक देंगे हम, वापस दो तीन मिनट के लिए और उबाल लेंगे हम, ताकि इसकी क्वांटिटी हाफ तक हो जाए। तो ये देखिए, इसकी क्वांटिटी जो है वो हाफ हो गई है। तो टोटल हमने इसे सात या आठ मिनट के लिए उबाला है। अब चलिए गैस को हम ऑफ़ कर देते हैं। चाय हमारी बन गई है, उबल के एकदम रेडी हो गई है। बहुत ही अच्छा कलर आया है देखिए केसर का इसमें। तो ये जो चाय है ये हमारे स्किन पर ग्लो लाती है और ये बहुत ही healthy चाय है और ये हमारे वेट लॉस के लिए तो खासकर बहुत ही हेल्पफुल है। तो इसको हम छान लेंगे देखिए इस तरह से। अगर आपको फीकी नहीं पसंद हो तो आप इसमें हनी भी मिक्स कर सकते हैं। और ये पीरियड्स के टाइम में अगर इरेगुलर पीरियड्स हो तो ये रेगुलरिटी भी लाता है। अब इसमें हम चॉप्ड आलमंड्स डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। आलमंड्स डालने से इसका जो टेस्ट है वो और इसका इन्हेंस करता है इसके टेस्ट को, चाय के टेस्ट को। तो इस तरह से अब इसको हम मिला लेंगे।
और ये जो चाय है ये हमारे आई विजन को भी बहुत इम्प्रूव करती है, हमारे कैविटीज़ को भी ये प्रिवेंट करता है। तो आप ये healthy चाय ज़रूर बनाएं। तो ये लीजिए, हमारी केसर वाली चाय बनकर बिल्कुल रेडी है, जिसके पीने से हफ्ते भर में ही आपको इसका रिज़ल्ट नज़र आ जाएगा। आप इसे सुबह शाम दो टाइम पी सकते हैं। ये आपकी हार्ट और डाइजेशन के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। इसे पीने से आप बहुत ही रिलैक्स फील करेंगे। अगर आप फिट और healthy रहना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर बनाएं और ज़रूर पिएं। तो चलिए अब जल्दी मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।